अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं प्यारी बहनें? होपफुली बिल्कुल ठीक होंगी। Welcome back to my channel. तो प्यारी बहनों, रोज़ाना की तरह आज की वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। कुछ चीज़ों का ऐसा अनोखा इस्तेमाल आपके साथ शेयर करूँगी जो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा और हम धनिया पुदीनों को किस तरह सेव करते हैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। छोटी सी वीडियो वीडियो को लाजमी पूरा देखिएगा। तो चलें जी, आ जाते हैं आइडिया नंबर वन की तरफ। ये देखें, ये इस तरह से जब भी आप मार्केट से लेकर आए ना कोई भी सब्ज़ी, तो उसमें से सबसे पहले चुन के साफ़ करके रखें, उससे में से गले सड़े पत्ते निकाल दें, ठीक है। तो अब मैं इसे सेव करने जा रही थी तो मैंने सोचा अपनी बहनों के साथ शेयर कर लूँ, उन बहनों के साथ जो मेरे चैनल पर अभी नई जुड़ी हैं, पुरानी जो मेरी सब्सक्राइबर हैं उन्होंने शायद ये मेरे चैनल पर देखा हो। तो सारा पुदीना मैंने साफ़ करके और बहुत अच्छे से इसे वॉश कर लिया है, ठीक है। जब तक ये इसका पानी थोड़ा ड्राई हो रहा है, बाकी मैं पहला तरीका बता दूं कि मैं किस तरह सेव करती हूँ फ्रिज में। तो मैं फ्रिज में कभी भी वॉश करके नहीं रखती। ये थोड़ा सा ही पुदीना लिया है जो मुझे फ्रिज में रखना था। तो अब यहाँ पर भी मैं आपको एक आइडिया दे दूँ कि मैं किस तरह सेव करती हूँ। मैं हमेशा जो है इसको इस तरह के शॉपर में ही सेव करती हूँ। कोई मैं इसमें कागज़ नहीं रखती, ना ही मैं इसमें कोई टिश्यू वगैरह रखती, ना ही किसी कपड़े में। जस्ट आपने इसी तरह फोल्ड किया और आपने फ्रिज के किसी भी हिस्से में रख देना है, फ्रीज़र में नहीं रखना। और जब भी आपने इसको इस्तेमाल करना है, इसमें से गले सड़े पत्ते लाजमी निकालने हैं, वरना वो इसको ख़राब कर देंगे। इस तरह ये दो ढाई महीने चल सकता है फ्रिज में। अच्छा जी, मैं यूनिक आइडिया जो मैं आपको देना चाह रही थी वो ये कि अक्सर हमारी बहनें अब जैसे गर्मी आ गई हैं, बच्चों को मच्छर मक्खी वगैरह से बचाने के लिए इस तरह की नेट ना ख़रीद लेती हैं। तो क्या होता है, उन्हें इसको फ़ोल्ड करके रखने का तरीका नहीं आता। तो मैंने सोचा अपनी बहनों के साथ शेयर कर लूँ, क्योंकि इसे बंद करना थोड़ा मुश्किल होता है। कुछ मेरी बिगनर्स बच्चियाँ जो न्यू मॉम्स हैं या वो बहनें जो कि बच्चे अभी हैं उनके छोटे, तो उनके लिए है ना ये मच्छरों की वजह से लाती हैं। तो आपने ये लेना है। देखें, मैंने जो सरहाने दो इसके वायर होते हैं वो हाथ में ले लिए और पैरों वाले भी, और उसको मैंने एक हाथ में पकड़ के ना नीचे की तरफ झुकाया। अब ये एक बन गया था, जैसे कि हमारी बटरफ्लाई बनती है इस तरह से। ये देखें, चलें मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। अब खुलने के लिए ये फ़ौरन ही खुल जाता है, हाथ से निकलते ही खुल गया, ये देखें, ठीक है। अब मैं दोबारा आपको दिखाती हूँ, फिर आप पॉज करके भी देख लीजिएगा। ये दोनों हिस्से लिए हमने, जो ये दो वाले रिंग होते हैं सर की तरफ और दो पैर की तरफ, ये तीनों को मैंने इकट्ठे, चारों को इकट्ठे कर लिया, ठीक है। खड़ा किया इसको इस तरह से, नीचे की तरफ झुकाया। अब ये देखिएगा, आप ये अंदर की तरफ लेके जा रही हूँ मैं इसको, बहुत स्लो से मैं आराम से बता रही हूँ आपको। अब ये बटरफ्लाई टाइप में आ गया है। अंदर क्या एक पंख आपने बटरफ्लाई का समझ लें अंदर कर दिया, कोई सा भी कर लें, ऊपर वाला या नीचे वाला। ऊपर वाले को फिर आपने इस तरह टर्न करके और दबा दिया इजीली, ये देखें आराम से हो गया। तो ये उम्मीद है कि ये आइडिया आपको मेरी बहनों को बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
बड़ा सा प्यारा सा कमेंट कीजिएगा अपने नेम अपने सिटी नेम के साथ, ताकि कल की वीडियो में मैं आपका नाम ले सकूँ। एक और मैं आइडिया दे दूँ, वो ये कि जो मैं आपको कह रही थी ना कि यूनिक आइडिया मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो बस अब वो यूनिक आइडिया मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मेरी इस्तेमाल की नहीं है, कभी आप सोचें बच्चों के इस्तेमाल की है, तो ये मैंने एक इसी पर्पज़ के लिए ली थी कि मैं अपनी सब्ज़ियों को ड्राई किस तरह करती हूँ, जैसे कि मेथी, पालक और ये बाकी मसाले जो सब्ज़ियाँ होती हैं ना, वो मैं किस तरह ड्राई करती हूँ, तो ये इसी पर्पज़ के लिए मैंने ली है। अब पुदीना पूरा मैं यहाँ ले आई थी। आपका पुदीना ज़्यादा गीला हो, पानी नहीं निकला तो आप इसमें अखबार भी बिछा सकते हैं। मैंने चूँकि पुदीने को थोड़े सी देर ना पंखे छन्नी में रख के पंखे में रख दिया तो, तो सारा पानी ड्रिप हो गया था इसका। जस्ट अब इसमें मॉइस्चर है जो कि इसी तरह अब मैं इसे पंखे में रख दूँगी। आप चाहें तो खुला भी रख सकते हैं और आप चाहें तो बंद करके भी रख सकते हैं। बंद करेंगे तो यह है कि कुखी वगैरह भी नहीं जाएगी, ठीक है। उम्मीद है कि ये आइडिया आपको बहुत पसंद आया होगा। आप चाहें तो धूप में भी रख के सुखा सकते हैं। अब ये हरा धनिया को हम किस तरह सेव करेंगे, इसको आपने बिल्कुल भी नहीं वॉश करना हरे धनिया को, ठीक है, क्योंकि हम इसे रखेंगे फ्रिज में। फ्रिज में अगर वॉश करके रखते हैं, गीला होता है, मॉइस्चर होता है तो ख़राब हो जाता है। अब मैंने एक ये प्लास्टिक का कंटेनर ले लिया, फूड कंटेनर, आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले लें, ठीक है। ये बच्चों का लंच बॉक्स ले लें, उसमें बहुत अच्छे से आपने इसमें बिछा दिया है जनाब टिश्यू पेपर, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया है, हरे धनिया को हमने वॉश नहीं किया, हमने चुन के साफ़ सुथरा करके झाड़ के अच्छे से मैंने इसके बंच बना लिए थे, बट मेरे हाथ से ना अभी स्लिप होके ये बिखर गया है। तो आपने क्या करना है, अच्छे से बंच बना लें जिस तरह आप कटिंग करती हैं, और उसके बाद आप इसको जब निकालें तो हमेशा से आपने क्या करना है, इसको इसके गले सड़े पत्ते जो दो चार तो खैर ख़राब हो ही जाते हैं, तो आपने ना हर यूज़ के बाद उन्हें निकाल देना है इसमें से। तो इस तरह आप रखेंगे ना, आप यकीन करें दो ढाई महीने ये आपका हरा धनिया कहीं नहीं जाएगा, बिल्कुल इसी तरह हरा हरा रहेगा इंशाअल्लाह, ठीक है जी। अब मैं आप उन बहनों के लिए जिनके पास उस तरह की नेट नहीं है तो वो भी वो भी परेशान ना हों। इस तरह की देखें अभी रमज़ान गुज़रें तो फ्रूट्स में या सब्ज़ी में इस तरह की जो बैग्स आते हैं ना, तो आप उन्हें संभाल के रखे होंगे, आपने नहीं रखे हो तो एक आध आप मंगा के रख लें और पूरी गर्मियों आप अपनी जो भी चीज़ें आपने सुखानी है या कोई इसमें आराम से ड्राई कर सकती हैं। अच्छा जी, इसका भी मैं एक यूज़ आपको बताने वाली हूँ, ये तो हर घर में लाजमी आपको रखनी चाहिए, बहुत ही यूज़फुल रहती हैं, आगे चल के बताऊँगी मैं, ठीक है। अच्छा जी, अब ये वाला जो हरा धनिया है ना, इसको मैं इसको भी सेव करने जा रही हूँ, तो मैं इसको ड्राई करूँगी। इसको मैंने पहले बहुत अच्छे से कट कर लिया अपने हिसाब से, बारीक मोटा कर लें आप कट, और उसके बाद मैंने इसे वॉश किया अच्छी तरीके से। वॉश करने के बाद ये देखें पूरा इसे मैंने वॉश कर लिया, अभी छन्नी में रख के थोड़ा सा इसको मैंने इसका भी पानी ड्रिप कर दिया था। अब आप देखें वो बहनें जो मेरी परेशान हो रही हैं, उनके पास इस तरह की नेट नहीं है बच्चों वाली, तो आप बिल्कुल परेशान नहीं हो, पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप ये बैग ले लें बस एक, इसमें आप इसको अपने हरे धनिए को डालें और हाथ से अच्छी तरह से इसे फैला दें ताकि जल्दी से ड्राई हो जाए। आप चाहें तो इसको ट्रे में रख लें इसी बैग को ना, इसी तरह से मैंने भी इसको ट्रे में रखा था, तो बस ये फैल गया है पूरा, स्प्रेड कर दिया हमने। अब यहाँ पर मैं आपको बता रही थी हमने ले लेनी है यहाँ पर पेपर बाइंडिंग क्लिप, जो कि बहुत ही यूज़फुल रहते हैं, बहुत अच्छी से ग्रिप होती है इनकी, कोई भी चीज़ खुल नहीं सकती।
आपने इसको इस तरह से इसमें फ़िक्स कर देना है। अपने बैग के हिसाब से दो लगा लें, तीन लगा लें, चार लगा लें। अब आप चाहें तो कहीं इन्हें हैंग करके भी ड्राई कर सकते हैं। मैं हैंग नहीं करूँगी, मैं वैसे ही ट्रे में करूँगी। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं रायता पाउडर किस तरह बनाती हूँ तो वो आपके साथ शेयर करूँ, या मैं लहसुन अदरक का पाउडर किस तरह बनाती हूँ, प्याज टमाटर का, तो आप जितने कमेंट ज़्यादा होंगे मैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो आपके लिए ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा जी, जो जो चीज़ें मैंने सेव की हैं, ड्राई की हैं, उसका रिज़ल्ट मैं कल की वीडियो में दिखाऊंगी इंशाल्लाह। और आज मैंने किसी बहन भाई के नाम नहीं लिए, इंशाल्लाह पक्का कल ज़रूर नाम लूँगी। वीडियो पसंद आई हो, कोई भी टिप पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बड़ा सा प्यारा सा कमेंट कीजिएगा अपने नेम, अपने सिटी नेम, अपने चैनल नेम के साथ, ताकि कल की वीडियो में मैं आपके नाम ज़रूर ले सकूं इंशाल्लाह। और आज की मेरी कोई भी टिप पसंद आई हो तो मेरे लिए भी एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। अल्लाह हाफिज़।